राधे राधे दोस्तों, कैसी हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है चुगली। माँ, मैं सच बता रही हूँ, कल रात रोहित भैया स्नेहा भाभी के लिए एक बड़ा पैकेट लेकर आए थे। लगता है उन्हें घर का खाना अच्छा नहीं लगता है। मुझे पूरा यकीन है कुछ खाने पीने का ही सामान था। अब आस पड़ोस के देखने वाले तो यही कहेंगे, आप बहू को खाने को नहीं देती, इसीलिए पति छुपाकर अपनी पत्नी के लिए चीजें लाता है। माँ, बदनामी सिर्फ आपकी होने वाली है, अभी रोक लीजिए वरना। बेटी अंजलि ने अपनी माँ को मिर्च मसाला लगाते हुए बात बताई। प्रमीला जी कान की जरा कच्ची थी, परंतु अपनी बेटी की बातों में आकर चिल्लाई, ऐसा क्यों बोला? हमारे घर में तो सब कुछ बनता है। मैं तो स्नेहा बहू का कितना ख्याल रखती हूँ, उसके खाने पीने पर कभी पाबंदी नहीं लगाती, बल्कि कितनी बार वो अपनी पसंद का खाना खाती है और तो और कितनी बार तुम लोग ऑनलाइन पिज्जा पास्ता भी मंगवाते हो, मौके पर बाहर जाकर भी खाते हो, फिर क्यों अच्छा नहीं लगता होगा? और मैंने स्नेहा को पहले ही समझा दिया था, हमारे घर में कुछ भी छुपाकर नहीं आएगा, जो आएगा सबके सामने आएगा। फिर भी उसने ऐसी हरकत की, अरे मेरे बेटे को बरगलाने की कोशिश की। प्रमीला जी अपनी बेटी की बात सुन गुस्से में तमतमा उठी, जिससे देख अंजलि मन ही मन मुस्कुरा रही थी, क्योंकि उसने सास बहू के बीच में फूट डालने का काम कर दिया था। रोहित और स्नेहा की शादी को एक साल हुए थे और वो प्रेग्नेंट है। अब आए दिन उसका मन कभी खट्टा तीखा तो कभी मीठा खाने का करता है। कभी कभी खुद का बनाया खाना भी उसे पसंद नहीं आता तो दही अचार से रोटी खाकर भी संतुष्टि पा जाती थी, तो कभी पूरी हलवा से हिक आती थी। बस अपनी भाभी की इसी परेशानी का फायदा उठाकर अंजलि ने उसके खिलाफ अपनी माँ के कान भर दिए। क्यों, आइए जानते हैं। कुछ दिन पहले अंजलि अपनी भाभी के कमरे में पहुंची। भाभी, क्या आप मुझे अपनी घड़ी दे सकती हैं? मुझे कॉलेज पहनकर जाना है, शाम को लौटा दूंगी। स्नेहा एक बहुत ही सुलझी व्यवहारिक लड़की है, इसीलिए उसने अपनी ननद को बड़े प्यार से बोला, अंजलि बुरा मत मानना, वो घड़ी मेरी मौसी अमेरिका से लाई है और मुझे बहुत पसंद भी है, वह मैं तुम्हें नहीं दे सकती, तुम चाहो तो कुछ और मांग लो। वाह भाभी, दो कौड़ी की घड़ी मांगी तो मना कर दिया, अब कुछ और मांगूंगी, अभी आपकी साड़ी मांगूंगी तो कहेंगी बुआ जी की साड़ी है, पर्स मांगूंगी तो कहेंगी दीदी ने दिया है, क्या मुझे मांगता समझ रखा है।
वो तो आपको अपना समझकर मांग लिया था, मगर आपका दिल तो बहुत छोटा निकला। ऐसा मत कहो अंजलि, पिछली बार मैंने तुम्हें लहंगा दिया था, तुमने पार्टी में खाने पीने के दाग लगाकर खराब कर दिया। उसके बावजूद भी मैंने अपनी सबसे सुंदर सैंडल दी थी, वो भी तुम तोड़कर ले आई थी, तब भी मैंने कुछ नहीं कहा था। वो घड़ी मेरी मौसी की है, इसीलिए तुम चाहो तो शाम को अपने भैया के संग जाकर अपने लिए पसंद से सुंदर सी घड़ी ले लो। हद होती है बाबी, घर में चीज रखी है, वह तो दे नहीं सकती, भैया के नाम का एहसान बताती है। जाइए, मुझे कुछ नहीं चाहिए आपकी घड़ी, मुझे तो पहले ही पता था आपको मुझसे कुछ लेना देना नहीं, आपको तो बस भैया प्यारे हैं, हम लोग आपके अपने थोड़ी ना है। बोलकर पैर पटक कर उसके कमरे से चली गई। बस इसी बात से चिढ़कर उसने स्नेहा से बदला लेना चाहा और अपनी माँ से डांट पड़वाने का प्लान बनाया। उसने अपनी माँ को भड़का दिया ताकि सास बहू के बीच में तू तू मैं मैं हो जाए तो मजा बड़ा आए। गुस्से से परमीला जी स्नेहा के कमरे में पहुंची तो देखा एक डिब्बा पलंग के सिरहाने रखा हुआ था, जिससे देखकर उनका शक यकीन में बदल गया कि रोहित स्नेहा के लिए छुपाकर कुछ खाने के लिए लाया था। वे बोली, स्नेहा बहू, हमने तुम्हें किस बात की कमी रखी है जो तुम मेरे बेटे से चोरी छुपे खाने पीने की चीजें मंगवाती हो, जबकि मैंने तुम्हें पहले ही कह दिया था हमारे घर में ये सब नहीं चलता, जो करना है तो मुझे बताकर भी सब मंगवा सकती हो, फिर ये छुपाकर घर में सामान लाना क्यों? अभी भी वक्त है, सुधर जाओ। स्नेहा अचानक से अपनी सासू माँ की बातें सुन हड़बड़ाते हुए बिस्तर से उठी और बोली, माँ जी आप क्या कह रही हैं, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हाँ, तुम्हें समझ में क्यों आएगा, तुमने मेरे बेटे को गुलाम जो बना लिया है, अब तुम जैसी चाहोगी वैसा ही नाचेगा वो, और इस घर में कल को दो चूल्हे भी हो जाएंगे, क्योंकि तुम्हें हमारी रसोई का खाना पसंद नहीं आता, इसीलिए चुगली कर अपने पति से छुपकर खाना मंगवाती हो। सही कहते हैं लोग, आजकल की लड़कियां सास ससुर के नियम कायदे में रहना ही नहीं चाहती, उनकी सेवा नहीं करना चाहती, बस उन्हें तो अपना पति प्यारा है, उसे कब्जे में रखने के लिए साम दाम दंड भेद लगा देती है। चिल्लाने की आवाज सुनकर ससुर राकेश जी कमरे में आए और बोले, ऐसा क्या हो गया है जो तुम अपनी बहू की हालात जानते हुए भी उस पर चिल्ला रही हो? कोई बात है तो आहिस्ता से भी तो बोल सकती हो। और अगर रोहित कुछ लाया भी है तो इसमें गलत क्या है? बहू का मन इन दिनों कुछ भी खाने का कर सकता है, इतना तो तुम समझो। नहीं, मैं नहीं कुछ समझूंगी, समझना तो इसे पड़ेगा। ये घर मेरा है और यहाँ इसकी मनमानी नहीं चलेगी। अरे ये कोई अकेली है जो बच्चे पैदा करने वाली है? मैंने भी दो दो बच्चे जने हैं, मगर ऐसी हरकतें नहीं की, किसी को पता नहीं था। अचानक रोहित बाथरूम से बाहर निकला और बोला, माँ, सुधरने की जरूरत आपकी बहू को नहीं, आपकी बेटी को है। अचानक से अपने भाई को देख अंजलि घबरा गई। उसे लगा भाई घर पर नहीं है, तब तक भाभी की क्लास लगा ली जाए। क्यों, गलती तो बहू की है, बेटी की क्यों नहीं कुछ बोलना। माँ, आप तो जानती हैं स्नेहा को कभी भी एसिडिटी और अपच हो जाती है। कल रात को खाने के बाद उसे उल्टियाँ हो गई, फिर भी वह चुपचाप सोने की कोशिश करने लगी। अचानक बोली, मुझे कुछ मीठा मिल जाता तो मुंह का स्वाद ठीक हो जाता। मैंने सोचा आपको जगाकर आटे का हलवा बनवा लूं, पर देखा आप सो रही थी, इसीलिए मैं खुद उसके लिए गाजर का हलवा बाजार से ले आया और जब इसे खिलाने लगा तो कहने लगी, नहीं मम्मी जी को ये बिल्कुल पसंद नहीं आएगा कि मैं अकेले चुपचाप कुछ खाऊं। वो मेरे लिए कितना कुछ बनाती हैं, मेरा बहुत ध्यान रखती है, मैं उनका दिल नहीं दुखाऊंगी। आप ये हलवा रख दीजिए, कल सुबह हम सब मिलकर खाएंगे। मेरे लिए ठंडा दूध ला दीजिए, वहीं पी लूंगी। इसीलिए वो बंद डिब्बा ऐसा ही रखा है। शायद आपकी लाडली बेटी ने मुझे बाजार से आते हुए देख लिया, इसीलिए आपके कान भरकर ये बखेरा खड़ा कर दिया। आप दोनों के बीच गलतफहमी फैलाकर अपनी भाभी को डांट पड़वाने की कोशिश कर रही थी, जो कि सरासर गलत है। पिछली बार भी आपको सम्मान न देने की बात पर कितना भड़काया था, तब भी आपने स्नेहा को न जाने क्या क्या नहीं सुनाया। स्नेहा मुझे इसकी हर हरकत के बारे में बताती है, पर हम इसकी हर गलती को नादानी समझकर माफ कर देते हैं। अब आप ही फैसला कीजिए कि किसका क्या करना है, वरना सच में गलतफहमियों के बीज बोकर ये आपके घर में दो चूल्हे करवा देगी। प्रमीला जी ने अपनी बेटी अंजलि को एक जोरदार थप्पड़ जड़ने ही वाली थी कि स्नेहा ने उन्हें रोक दिया, मगर गुस्से में बोली, कॉलेज का आखिरी साल है, पढ़ाई पर ध्यान दो और अपने पैरों पर खड़े होने की सोचो। ऐसे घर में कलह मचाकर बुरी ननद बनने से अच्छा है कि एक अच्छा इंसान बनो। आइंदा बिना सोचे समझे अपनी भाभी के बारे में बोला तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अंजलि ने भी अपनी भैया भाभी से माफी मांगी और कहा, आगे से इस तरह की कोई गलती नहीं होगी। स्नेहा ने उसके आंसू पोंछे और बोली, अगर तुम्हारा होने वाला भतीजा या भतीजी अपनी बुआ को ऐसे रोते हुए देखेगा तो रोतुलू हो जाएगा, इसीलिए मुस्कुराओ। और ये लो, मैंने तुम्हारे लिए अपनी घड़ी से भी सुंदर घड़ी मंगवाई है। ये देख अंजलि को बहुत आत्मग्लानि हुई और परंतु अपनी भाभी के गले मिलकर सारे गिले शिकवे दूर कर दिए। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को जरूर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों, हरि बोल।